माहने गरम उन्ती जी आपको मैं क्या हूँ सभापधी महोदय इस सदन्य में आज विशय पर और विशयांतर पर दोनों प्रकार की चर्चाए हुई है खेर मेरा अदाई तो है मैं बिलको पाइलोट कर रहा हूँ तो विशय की भी जवाब देना पड़ेगा जिन्नोंने विशय अंतर करा है उसका भी जवाब मुझे देना पड़ेगा मानिय जग जी अगर चर्चा विशय पर होती तो मेरा जवाब भी विशय पर और सटीक तरीके से विशय के दाइरे में ही रेता मगरे सदन देश की सबसे बड़ी पंचायत है 130 करोड की आबादी सदन में जो चर्चा होती है इसको देखती है क्यूंकि बील पर बोलने में थोड़ा दाइरा विश्त्रित होता है लोग सभा के कारेवाही के नियम बील पर बोलने में थोड़े लचिले होते है इसका उप्योग करकर बहुत सारे सदस्यों ने धेर सारी बाते कहिए मुझे कोई आपती ने सबको सब बात करने का अधिकार है मेरा एक ही विननती है कि मेरी बात भी जरा ध्यान से सुन ले अभी अभी शुरू नहीं हुए दादा ध्यान से सुन लेना मैं सबसे पहले जो बीस सदस्यों ने आज की चर्चा में हिस्सा लिया है पक्स और विपक्स के मिलकर सबी ने अपने अपनी दृष्टी से बिल के बारे में अपने विचिशा रखे है मैं सबी के प्रती अभार व spearक्त करता हूँ कि आपने इस बिल को इतने ध्यान से पड़ा इसकी गहराईयों में जाने का भी प्रयास किया इसके साथ जुड़े हुए राजनेतिक पहलों को भी सोचा और अपने अपनी दुरुष्टिकोंट से अपने अपनी समझ के इसाब से आपर विशय रखने का प्रयास किया मानिया दर्जी सबसे पहले एक बहुत बड़ा विशय आया संगिय धांचे पर अतिक्रमन का और दूसरा राज्यों के अधिकार हम छिन रहे हैं इसका मनिज भाई भी बोले विपक्स के कॉंग्रेस के नेता भी बोले दादा भी बोले कई सारे लोगों ने बोला मैं सबसे पहले इस गुरू के सामने इस विशय को स्पष्ट करना चाहूंगा कि ये विधयक जो मैं लेकर आया हूँ मनिया द्यक्जी सम्विधान के अनुच्छे 249 ए ए के प्रदत संसत की सक्तियों के अनुरूप में लेकर आया हूँ अगर किसी को पढ़ना है तो मैं पढ़ भी सकता हूँ मैं सम्विधान को भी लेकर आया हूँ कि पुरस ताफित करते वक्त भी ये मुद्दे उठाये गए ते उस मुद्दों का जवाब भी दिया गए अगर फिर से आज ये मुद्दे उठाये गए अनुचे 249 एए 3 बी के अनुसार संसत को दिल्ली संग राज्य क्षेत्र या इसके किसी भी भाग के बारे में कि उससे संबंदित किसी भी विशय पर कानुन बनाने का अधिकार प्राप्त यहाँ एक अलग प्रकार से बात की राज्यों के अधिकार केजरिवाल साब भी इसकी दुहाई देते हैं राज्यों के अधिकार मैं इसलिए एक सब्द पर भार दिया किसी ने नहीं सुना दिल्ली संग राज्य ऐसा विदेग मैं महराष्ट में नहीं ला सकता ऐसा विदेग मैं गुजरात पंगाल में नहीं ला सकता ना केंद्र सरकाल रा सकती मगर राज्यों और संग राज्यों का अगर अंतर मालुम नहीं है तो मुझे लगता है कि ध्यान से सम्विधान को पढ़ना चाहिए अभी जो मैं विदेख लेकर आई हूं मानेवर वो संग राज्यक के संबंधी थे और राज्यों के अधिकार, राज्यों के अधिकार धरा 246 ये सारी चीजों का आप उप्योग करकर किसको गुम्रा करना चाहिए मैं आपको बताना चाहता हूं मानेवर ज्यक्जी ये विदेख हम बिल्कूल संबिदान प्रदत सक्तियों के अनुरूप लाए है और पूर्ण तया संबिदानिक विदेख क्योंकि दिल्ली संग राज्ये है और संग राज्ये की किसी भी बात पर दिल्ली संग राज्ये की किसी भी बात पर लेजिस्ट्रेशन दाने का भारत सरकार का अधिकार और ये अधिकार का उप्योग की क्यों किया इस पर भी सवाल उठाए गए इस पर भी मैं बात में जवाब दूँगा मैं थोड़ा आगे कहता हूँ कि एक बात बताई कि 2011 में ये विदियक दिल्ली सरकार में प्रारित किया गया था संसोधन और अब आप इसको कैसे एमेंड कर सकते हो या तो कैसे बदल सकते हो सम्विदान के अनुचे 249 AA3C के तहट इस देश की संसत को राष्ट्रिय राजदानिक शेटर दिल्ली की विदान सभा द्वारा बनाए गए किसी भी कानून को संसोधित करने का उसके स्वरूप बदलने का या तो उसको निरस्त करने का अबाधित अधिकार है और जो लोग हम पर आरोप करें मैं उनको बताता हूँ यह हमारे समय में नहीं हुआ है अधिरंजन भी सुन ले यह हमारे समय में नहीं हुआ है यह समिदान के अंदर प्रोविजन अल्रेडी है समिदान को मेरे जैसे साधे चसमों से दिखोगे तो दिखाई पड़ेता होगा राधनीतिक चसमों से देखोगे तो नहीं दिखाई पड़ेगा चसमे साब करने का सवाले मानियत देख इसा बाकी तो बहुत सपश्ट लिखा है और सब बासाओं में है जो हिंदी पढ़ते हूं उसके लिए हिंदी में है, बंगाली पढ़ते हूं उसके लिए बंगाली में है, अंग्रेजी पढ़ते हूं उसके लिए अंग्रेजी में, मराथी पढ़ते हूं उसके लिए मराथी में है, सब भासाओं में है, गुजराती में मैं इसी से पढ़कर पढ़कर आया हूं आप पढ़कर आये इतना ही कहता हूं मान्यवर अनुचे 246 आर का जो उलेक किया गया वो निर्वाचन की विधा के संबंदी थे इस बिल में ध्यान से जिसने देखा होगा उसको मालूम होगा निर्वाचन की कोई प्रक्रिया के साथ हमने कोई छेड़ खा कि उल्टा सुजाव आया कि डाइरेक्ट चुनाव कर लेते हैं रही हम नहीं कर सकते हैं समीजान हमें नहीं परमिशन देता है मान्य अध्यक्जी एक बहुत बड़ा भ्रांती फिलाने का जो प्रयास हो रहा है मैं उसको सीरे से खारीज करता हूं यह पून तया संबिदान प्रदत सक्तियों से लाएगा है विदेख है इसमें संग राज्य की सक्तियों पर कोई अतिक्रमन नहीं है और ना हम करना चाहते हैं मान्य द्यक्जी उन्होंने कहा मैं एक पेरेग्राफ पढ़ना चाहता हूं कि एक जस्टिबिक जन था कि राज्य करें राज्य करें सम्विदान के अनुच्छे 249 एए 3C के पहले परंटुक के आधार पर DMC अधिनियम 1997 में संसोधन करने वाला कोई भी विध्यक राष्ट्रपती की सहमति के लिए सुरक्षित किया जाएगा अगर दिल्ली सरकार करती भी है तो उसको राष्ट्रपती की सहमति चाहिए मतलब कैविनेट की चाहिए इसके अलावा संसत के पाद केंद्रसासी प्रदेश GNCTD के लिए किसी भी मामले अर्थात तीनों सुचियों में कोई भी मामला के सबन में कानून बनाने का समवर्ती सक्तिया प्रदत है इसके अलावा अनुछे 249 ए ए तीन सी के दूसरे प्रावदान के तहट भले ही संसोदन अधिनियमन को सहमति दी है संसत किसी भी समय एक ही समान मामले के सबन में कोई भी कानून बना सकती है जिसमें कानून में संसोदन करना, अलग-अलग करना, निरसन करना सब सामिल है जो राजसभा की विदान सबा के द्वारा ही बनाएगा मनेवर यह मैं एक नॉटिंग पढ़ आ हूँ और कॉंग्रेस के मित्रों की जानकारी के लिए एक नॉटिंग जब 2011 का एक आनून आया तब देश के घुरूमंत्री, ततकालिन घुरूमंत्री और विद्वान धारा सास्त्री, स्री पीची दंबरम ने किया हुआ नॉटिंग ये उनका भी इंटेप्रिटिशन यही कहता है। मन्य दगजी अभी दादा कह रहे थे कि हमी साजी सब जगे सरकार बनाना चाहते हैं, इनकी पार्टी सब जगे सरकार बनाना चाहते हैं। पावर मतलब सरकार बनेंगे तभी तो आएगा। वैसे कैसे आएगा पावर तो लोक कंत्र में सरकार चुनकर आएगी तभी आएगा। तो मैं गुरू में कहना चाहता हूँ कि हां हुचाते हैं हर जगे हमारी सरकार बनाना। इसलिए तो चुनाव लड़ते हैं। चुनाव क्यूं लड़ना है। आप क्यूं कोवा में गए बला बताइए। आपको भी अतिकार मैं नहीं बोलता हूँ आप भी जाइए। आप भी जाएए, हर पार्टी ने हर जगह अपनी आइडियोलोजी, अपना स्टेंड, अपने कारेक्रम, अपनी सरकारों के पर्फरमंस को लेकर जाना चाहिए, यही तो लोगतंत्र की खुबसूरती है, इसमें अपत्ति क्या होती है, हर जगह पे कोई पार्टी विचार करें कि हमारे लोग चुंकर आए, हमारे कारेक्रम के आधार पर, हमारी विचारदारा के आधार पर, हमारे नेता की लोग प्रियता के आधार पर, तो इसमें अपत्ति क्या हो सकते हैं लोगतंत्र में, अपत्ति उनको हो सकती है, जिनको सत्ता छिनने का डर है, लोगतंत्र के और हमारी सरकार के पर्फरमंस के आदार पर हम सब जगे चुनाव लड़ना चाहते हैं और जितना भी चाहते हैं मगर हम सत्ता विपक्सी कारेकर्ताओं को मार कर हत्याना नहीं चाहते दगा सिरी जब खुन करकर हत्याना नहीं चाहते कारेकरताओं की पत्मियों और बेहनों पर बालातकार करकर हम नहीं चाते सत्था ले, यह हमारी संस्कृती नहीं है दाना, और लोक तंट्र का, लोक तंट्र की सीख मेरी पार्टि को मत दिजै, पहले अपनी पार्टि को लोक तंट्रिक करे, मुझे तो हसी आती, कॉंग्रेस पार्टी, टीमसी, बाकी सारी पार्टियों के नाम देना नहीं चाहता, जो अपनी पार्टी में परिवार के आधार पर पार्टी चलाते हैं, कई सालों तक अध्यक्स का चुनाव नहीं कर सकते हैं, वो देश के लोगतंत्र की चिनता करें, अरे भले अपने कार्याले में तो चुनाव करा लो भी, पहले अपनी पार्टी में तो करा लो, देश की बा विशेष अधिकारी की नियुक्ति मानिय अध्धक जी मैं फिर से कहना चाहता हूं कि विशेष अधिकारी संक्रमन काल के लिए ही नियुक्त होता है उसके बाद में चुनाव होता है और उसके बाद में चुनी भी बोड़ी आती है और विशेष अधिकारी का दिल्ली नगर न गम अधिनियम की धाराच 490B में इसका प्रोविजन पहले से हैं जो कॉंग्रेस के समय में बनाई जब आप उप्योग करोगे तो बहुत लोकतंत्रिक और जब हम करेंगे तो लोकतंत्र का हनन हो गया किस तरह से देश चलाना चाहते हो गया आत्म चिंतन करोगे क्या आइने मे अपने आपको देखोगे क्या देखना चाहिए और नहीं देखना चाहिए 490 भी कौन लेकर आए हम तो आज उप्योग कर रहे हैं उसक्त हमारी सरकार नहीं थी और मैं आज कहना चाहता हूं माने देखजी फिर से सबसे ज्यादा राज्यों में आज भारतिय जनता पार्टी कि सरकार का कि दो दो बार मोदी जी के नेत्तुटा है में इस देश की जनता ने फूल भवुमत दो त्यही भवारतिय जनता पार्टी को दिया cód एंडिये के साथ ही हमारे साथ चट्टान की तरह खड़े हमें कोई सौक नहीं है सत्ता थ्याने का मान्य अद्यक जी ना हम चाहते हैं मान्य अद्यक जी सुप्रिया जी ने कहा कि चुनाव के एन मौके पर क्यों लेकर आए विदेख सुप्रिया जी OBC का बढ़लाव, OBC सीटों का प्रोविजन का बढ़लाव महराज सरकार ने कब किया महराज सरकार में कितने साल से अड्मिस्टेटर है कितने कॉर्पोरेशन में अड्मिस्टेटर है क्यूं चुना वहाँ नहीं होते हैं और करना चाहते थे तो पहले क्यूं नहीं किया मैं भी पूछ सकता हूँ मगर जब अपने अपने राज्ये में होता है जैसे मेरे साथी सांसद निसिकांदी ने कहा कि जारखन में पांच महिने से एक साल से एड्मिस्ट्रेटर मगर चुंकि वहाँ कॉंग्रेस की सरकार है आपने बोलोगे तत्थ्यों को पारदर्शीता के साथ इस सदन पर रखना चाहिए इस सदन को पूरा देश देखता है मने देख जी मनीच तिवारी जी जवाब दे रहे थे मनीच जी नर्सिमाराव जी का नाम दिया है देखना भई जरा दियान ढखना हम आगे क्या होता है तेरा समल कर बोला करो यार भावुar को कर इतना मत बोलो हाई कमांड भासन सुनता है, नर्शी महरावजी का नाम आपने दे दिया और विट्टू भाई ने भी पंजब की गल्ती को स्विकार कर लिया, चलो अच्छा ही है, देर सबेर स्विकार कर लिया आपने दादा ने कहा दिल्ली दंगों को मैंने कहा था कि सब को जेल में डालेंगे दादा दिल्ली में भारती जनता पार्टी का सासन है पुलीस भारती जनता पार्टी की सरकार के पास है मैं सदन पर रेकोर्ड क्लियर करना चाहता हूं दिल्ली में अब तक 2473 लोगों को एरेश्ट कर लिया गया है 409 चारसिट कर लिये गये है और सिर्फ 83 लोगों की बेल हुए दो सालों गए जादा जेल में ही है जेल में ही है यह बंगाल नहीं है यहाँ भारतिय जनता पार्टी की सरकार है जो कानून तोड़ेगा उसको सजाओ मान्य अध्यक जी कस्मीर के चुनाव के लिए भी रेफरेंस आया मेरा भासन सदन के रेकोर्ड पर है कोई भी उठा कर देख सकता है फिर से सून सकता है यूटूब पर भी है आप भी उपलब करा सकते हो मान्य अध्यक जी मैंने स्पष्ट कहा था कि डी पहले पंचायत के चुनाव होंगे उसके बाद में डी लिमिटेशन होगा उसके बाद में चुनाव होंगे और उसके बाद में पूर्णराजी का स्टेटेसम वापिस देंगे पंचायत के चुनाव हो चुके हैं कोई हिंसा के बगर जिला पंचायत के चुनाव समाप्थ हो चुके हैं डी लिमिटेशन समाप्थ होने के कगार पर है और मैं फीर से सदन पर कहता हूँ ग्रू में कहता हूँ कि डी लिमिटेशन होने के बाद सभी दलो से चर्चा करकर हम तूरंट चुनाव कराएंगे हमें कोई सौख नहीं है मान्य द्यग जी एक रेफरेंस आया कि केंटनमेंट बॉर्ड भी यहां है एंडी एमसी भी यहां है आपने कहा कि राष्टपती भवन प्रदार्मंतरी नीवास संचथ भवन सब एंडी में आता है मुझे मालूम नहीं था वन्ना मैं थोड़ा डीटेल में बता था मेरा कहने का उद्ये से था कि एक माहोल जो बनता है राजदानी का उस्रिफ एंडी एमसी से नहीं बनता है और कंटनमेंट बॉर्ड हम नहीं मिला सकते हैं गोरव जी कहते थे अभी है नहीं पर तु देश भर में केंटनमेंट बॉर्ड अलग ही है यह कोई दिल्ली की वियोस्ता नहीं है देश भर में अलग है और कुछ कारवन से अलग रहना भी चाहिए अगर इस पर पुनविचार होगा और इस पर कानून बढ़ा जाएगा तो यहाँ काभी होगा कि कमिट्यों को रिपोर्ट जब-जब भी है हर सरकार ने इस पर चर्चा करी इसकी फाईले भी उपलब्द है और चर्चा के बाद ये सारे प्रस्थन जो अभी उपस्तिती हुए थे ये प्रस्थनों को नजर में रखते हुए ही निने ने लिए गए क्योंकि कमिटी की रिपोर्ट सिर्फ तीम निगम बनाना नहीं था इसके साथ धेर सारी चीजे थी रेवेन्यू शेरिंग का पावर रेवेन्यू शेरिंग की फॉर्मिला थी कुछ एक्स्ट्रा अधिकार देने की बात थी ये सारी बातों पर एक साथ अगर कोई एक पैकेज होता है तो ये तीन निगम मैं भी मानता हूं आज भी वायबल हो सकते हैं जैसे एक रिपोर्ट में ह हैं पहले सल्ट्रेक्स था जी एस्टी शेरिंग की बात है अब एक करेब अगर हम कैसे निगम चग रहें नहीं चल सकता और देख लिया करकर दस साल तक दिखा है और जीन लोगों ने कहा कि भी पहले क्यों डिलिमिटेशन नहीं करा काफी सांसदों ने तीन सांसदों ने कह मैं उनको बताता हूँ कि एक ही करन करने के पहले ही पहले डिलिमिटेशन हो ही नहीं सकता नया यूनिट बनता है उसके बाद में सीटों का बटवारा होता है वार्डों का बटवारा होता है डिलिमिटेशन करेंगे तो की सधिकार के तहद करेंगे क्योंकि निगम तो तिन निगम होगा उसके बाद ही delimitation हो से और इतनी सारी चीज पर इतनी संका करने की जरूरत क्या है भी देश के बहुत बड़े हिस्से पर भारती जन्ता पार्टी का सासन है बहुत बड़े हिस्से पर है और ये दिल्ली की दो करोड की आबादी के municipal corporation वहाँ पर भी हमारे निगम जाएंगे आप पार्टी के नहीं जाएंगे हमारे निगम की जब तीथी समाप्त हो जाएगी तब हमारे निगम चले जाएंगे हमारे counselor गर पर बैठेंगे और administrator आएगा special officer आएगा सीटों का सवाल उठाया गया दादा कहते थे कि सीटे 250 बहुत ज्यादा है दादा मैं तो 272 से 250 कर रहा हूँ 250 बड़ा ही नहीं है जो ज्यादा थी नहीं मगर ज्यादा थी इसको कम कराए पहले समझ यह कम कर रहा हूँ आप समझे ही नहीं हो बिलको मुंबई के अंदर वडो की संख्या 227 है अब दो करोड की आबादी वहाँ है यहाँ पर आबादी इतनी है उपने 250 कर रहे है क्या ज्यादा कर लिया है थूड़ी आबादी मुंबई से ज्यादा ही है और आपके हाँ भी 227 स्वार है तो सीटों की संख्या पर भी संख्या करना कहते हैं कि सीट का अकड़ा कहां से लाए चलो भई मैं मान लेता हूं कहां से लाए मैं बताता हूं कहां से लाए मगर दोजार अग्यार में 272 कहां से लाए जोट्सी को पूछ कर लाए थे क्या वो ऐसे ही एक्ट में आये था संगसत की संखा बढ़ेगी इस हिसाब से तो जहारे में बैटने की बात नहीं करा वह या अब तो एक ही होते हैं ना अब बढ़ते हैं तो सीटों की संखा भी बढ़ेगी मतलब वाड भी बढ़ेगी दूसरा बहत तरते हो ज्यादा होना चाहिए अरे बैठिए बैठिए अधिरंजन जी बैठिए बैठिए दो मीट बैठ आप मैं नहीं नहीं मैं आपको और ज्यादे समझाता हूं जिससे आप समध पाओं मैं कर रहा हूँ कि आपने सवाल उठाया विपक्स के कुछ मित्रों ने कि 272 की संख्या, 250 की संख्या कैसे तई कि तो मेरा इतना ही पूतना है 272 कैसे तई कि इतनी बात मैं करता हूँ भाई वो ठीक है, मगर तीन में भी 272 सदस्य नहीं थे उस वक्त, उस वक्त 272 नहीं थे, आकड़ा कैसे आया, ऐसे ही अनुमान से आता है, कोई आकड़ा तो रखना पड़ेगा, परन्टू हमने ऐसा किया है कि एक आइडियल एक्ट बेजा गया है, उसमें 225 की संख्या है, अ इसली हमने 250 लिया है, मैं जस्टिपिकिसन आपको बता देता है, गवरगोगाईजी ने कहा कि दिल्ली में कितनी दूरदर्सा है, यह है, वो है, और स्पेस्चियली उन्होंने यहाँ पर कोरोना का जिक्र किया, कि दिल्ली में कोरोना था, तब क्या हुआ, यह हुआ, वो मुझे मालूम नहीं है, गोगाई साब कहा रहते थे उस वक्ति, यहाँ थे या आसाम में थे, अपने क्षित्र में थे या दिल्ली में रहते थे, उनको मालूम नहीं है, मोदी जी के नेत्रुत में, इस देश में कोरोना की खिलाब जो लड़ाई लड़ी गई है, इसकी को अपने मोबाईल पर इसका सर्टिफिकेट मिल जाना, दो टिकाल लगने के बाद कम्प्लिट वेक्सिनेशन का सर्टिफिकेट मिल जाना, नौ दिन के अंदर ऑक्सिजन के उत्पादन को बारा गुना बढ़ाना, दुनिया भर से क्रायोजनिक टेंकर लाकर, उसको हवाई जाज और स्पेस्यल ट्रेंड से हर देश के कौने में भेजना, और लाखो लोगों की जान बचाना, मानने अध्यक जी, मैं कुछ बोलना नहीं चाहता, मैं अधिरंजन जी को इतना ही कहना चाहता हूँ कि आपकी सरकारों ने भी मैं ही वीडियो कंफरेंस कंड़क्ट करता था, हर मुख्यमंत्री जी ने मोदी जी का धन्यवाद किया है, हर मुख्यमंत्री, इरिस्पेक्ट यो पाट, और मोदी जी ने भी हर मुख्यमंत्री का धन्यवाद किया, दानी जी डर्ड आपके जहन में हो सकता है, सबके जहन में नहीं हो सकता है, सबकुछ डर कर नहीं होता है, मिच्योल अंडरस्टेंडिंग भी होती है, और प्रयासों को, विरोधियों के प्रवास, प्रयासों को, राजदितिक विरोधियों के प्रयासों को भी, सराने की स्पिरीट भी होती है और इस स्पिरीट के तहट मुख्य मंत्री जी ने भी प्रधान मंत्री जी ने भी सभी मुख्य मंत्री को धन्यवाद किया है कि आपने बहुत अच्छा काम किया और एक अच्छे बहुत अच्छे माहोल में और यह कह रहे थे कि आप पार्टी को गवरो भाई कह रहे थे आप पार्टी को काम नहीं करने दिया गवरो भाई आपको मालूम नहीं है मुख्यमंत्री ने मेरे साथ आने के लिए मना कर दिया था मैं गाया था लोक नायक जैप्रकास अस्पताल के अंदर लासो के धेर लगे थे उन्होंने मुख्यमंत्री सब आप पार्टी को नहीं करने दिया बोले है भाई मैं लिखता हूँ ना दिल्ली में कौन था तो आप पार्टी मतलब नहीं नहीं काम नहीं करने दिया आप बैठी आप हो गया अरे अधिरंजन जी रजिस्टर हो गया है बैठी लासो के धेर लगे थे अंतिम संस्कार नहीं होते थे वेक्सिनेशन का फॉर्मिला नहीं था अस्पतालों के रेट तै नहीं किये गए थे ये सारा मोदी जी के नेत्रुतों में भारत सरकार नहीं किया क्यूंकि हम मुख दरसक बनकर नहीं बैठ सकते और हमने कहीं पर नहीं कि आज जीकर निकाल दिया तो मुझे बोलना पड़ा क्यूंकि ग्रू का जो रेकोर्ड है वो सालों सालों तक रहता है अजरा अमर होता है आने वैली पिडिया इसको पड़ती है इसलिए मुझे बोले इतने सारे भासणों में चुनावी भासणों मे कोई ट्रेस इंटर्वी में मैंने आज तक कभी नहीं का मगर यहाँ पर इसलिए मुझे बोलना पड़ता है कि इसका एक रेकोर्ड बनता है मन्यद्यक्षी हमें कहा गया कि चुनाव से डर कर हमने यह बिल ले कर आए हम तो डरे नहीं है चुनाव से सुनिये ना सुनिये अधिरंदन भी बोले नहीं नहीं मैं आपको नहीं कही नहीं रहा हूँ कहा गया ऐसा करकर बोलाओ चुनाव से डर कर आए डरने का सभाव हमारा नहीं है चुनाव में हार जी थोती रहती है तो इसी का नीर्य संकर रहा हूँ सुनिये ना मैं मगर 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 मैं चुनाव से डर कर कैसे काम होता है वो बताता हूँ इंदिरा जी का चुनाव इलाबाद हाई कोट ने निरस्ट कर लिया उसके बाद रातों रात जिस प्रद्यान मंत्री को इस सदन में वोट देने का अधिकार नहीं था वो प्रद्यान मंत्री ने देज भर के सारे लोगतांत्री के दिकार छिनकर इमर्जन्सी डाली इसको डर कहते हैं लोगसभा की मियाद एक साल बढ़ा दी इसको डर कहते हैं और सुनिये अभी सुनिये ना मानिय द्यक्जी इमर्जन्सी डर कर लाई गई थी सारे लोगतांत्री पार्टियों के नेताओं को लाखो लाखो लोगों को डर कर जैल की सलाकों के पिछे डाल दिया गया थी सारे अख़बारों के एडिटोरियल यहां से तै होते थे अकासवानी पर एक प्रसिद गायक की आवाज को बेंड कर दिया गया थी डिवेट गाने भी सिंगल आवाज में आते थे इसको डर कहते हैं और क्या होगा मैं बताता हूँ जो लोग कह रहे न कि डर चुनाव के लिए चुनाव के कारण डर से ये टाला गया है वो डरते है तो 6 मैने बाद चुनाव होगा क्यों अब ही दर है भरी जनता ही करेगी अगर जितने का विश्वास है तो अभी क्यूं चुनाव चाहिए मैं देता हूँ बाद में क्यूं किया इसका जवाब भी अगर जीतने का विश्वास है तो क्यों अभी ही चुनाव चाहिए अच्छे काम किये तो 6 महिने बाद भी चुनाव जीत सकते हो डर इसको कहते हैं कि अभी चुनाव कर अलो आनन फानन में जीत जाएं मगर माननी अद्यग जी मैं कहने आया हूं कि अगर किसी को डरना है तो किसको डरना है इस पांच राज्यों के चुनाव का हवाला देकर कहते हैं कि परी नामों से भारतिये जनता पार्टी डर गई और आप पार्टी से डर गई उत्तर प्रदेश में आप पार्टी 309 सिटों पर चुनाव लड़ी सभी पर जमानत जब उत्राखंड में 70 सिटों पर चुनाव लड़ी और 60 सिटों पर जमानत जब गोवा में 49 सिटों पर चुनाव लड़ी 35 सिटों पर जमानत जब पंजाब में अच्छा परफॉर्म करा मनिपूर गए नहीं हम किस से डरे भई मैंने सुना था मैंने आपका भी बताता हूं वेटो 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 कॉंगरेस का भी बताता हूं मानने अद्यव जी इस सपर इस विशय पर भी मैं आता हूं अब मैं अब मैं सुने ना सुने कॉंग्रेस पार्टी के काफी सांसत बोली डरना भई हम क्यों डरे हमें डरने जैसे परिणामी नहीं है कॉंग्रेस पार्टी 454 सिटों पर चुनाव लड़ी अरे सौरी कॉंग्रेस पार्टी मानने अध्यक्सी बारतिय जन्ता पार्टी के कोई कारेकरता को डरने की जरूरत नहीं है हमने चार राज्यों में सरकार बनाई है और हमें पूरा भरोसा है कि मोदी जी के नेत्रूत में जहां पर भी चुनावाएगा हम निश्चित्धित कराएं हमें कोई डरने की जरूरत और भाई मैं आपको बताना चाहता हूं हम तो जब दो थे तब भी नहीं ड़ते अब तो 302 है और यहां से यहां से उस वक्त तंज कसे जाते थे मैं नाम नहीं बोलूंगा नेता का वर्ना पॉइंट ऑप ओडर उठाएंगे मगर तंज कसे जाते थे हम दो हमारे दो उस पार्टी का आज विपक्स के नेता का स्टेटस भी नहीं बचाएं हम नहीं डरते चुनाव से डरना क्या हर जीत होती रहती जनता का फैसला है हमने स ट्रांसलेशन मिस्टर सुरेश मैंने ये ट्रांसलेशन मोड पर रखें आप ट्रांसलेशन मोड पर रखें मैंने यहीं कहा है कि हम दो थे तब भी नहीं डरते थे आथ 302 है क्यों डरे ना अहंकार की बात है ना गमी का विसे है जनता का फैसला लोग तरंता में सब को स्विकार ना चाहिए और ये स्पिरिट भी इसमें डर का कोई सवाल में मन्य अद्यग जी मैं अब बील क्यों लेकर आया इसका सवाल बार बार पूछा गया मैं इसके बारे में बताना चाहता हूँ मन्य अद्यग जी ये तीन निगम एक को बांट एक निगम को तीन निगम में बांटने के बाद बहुत अच्छे स्पिरिट से साइट किया गया होगा उस वक्ट दोनों सरकारे एक ही पार्टी की थी मगर उसके बाद यहां सासन बढ़ला पांचवे दिल्ली के वितायोग ने तीन नगर निगमों को तीन नगर निगमों को पांच में वितायोग ने 40,561 करोड रुपया दादा सुनिये दादा सुनिये काम नहीं 40,561 करोड रुपया पांचवे वितायोग में दिल्ली के वितायोग ने देने के लिए अनुसंसा की थी दिल्ली सरकार ने 7000 करोड से कम दिया मैं फिर से रिपीट करता हूँ 40,561 करोड रुपया वितायोग की सिफारिश थी कि तीनों नगर निगमों को आबादी के प्रोड़ेटा में दिया जाए सिविक सर्विस अपग्रेडेशन के लिए दिल्ली के वितायोग की बात पर उसमें से 7000 करोड से कम दिया अब कहते हैं कि निगम नहीं चलते हमारे सांसदों ने बताया फिर भी निगम ने उनसे ज़्यादा अच्छा काम किया है अस्पताल भी ज़्यादा बनाए, स्कूल भी ज़्यादा बनाए मगर एक गाटा कैसे भरा जाए और मैं अब आग बताना चाहता हूँ कि निगम इतने बनने के बाद आज जो गाटा है, वो 11,000 करोड का है और 32,000 करोड नहीं दिया गया अगर ये 32,000 करोड देते तो एक 11,000 करोड का गाटा भी नहोता और 20,000 करोड सरपलस होता लोगों के काम होता किसकी जिम्मेदारी है? किसकी जिम्मेदारी है? इसके बारे में कोई नहीं बोलेगा इसलिए मैं करता हूँ रादनितिक से उपर उठकर इसको सोचना चाहिए विचारना चाहिए 40,000 करोड के सामने 7,000 करोड से कम दिया 33,000 करोड कम दिया फिर भी नगर निगम के तिनों मेरों के मैं साबासी देना चाहता हूँ के सीव 11,000 करोड रुपिय का घाता है अगर पूरा दे देते तो 33,000 करोड में से 11,000 करोड निकाल दे 22,000 करोड रुपिया दिल्ली की जनता की सुखाकारी के लिए हमें और देते इसके बाद भी मान्यत जक्सी इसके डिटेल में जाने जैसा है पांचवे वितायों की सिफार इसकी बाद छोड़िये इसके बाद राददानिक शेत्र दिल्ली सरकार ने महत्वपुन अनुसंसा है जो नगर निगम ने करकर भेजी रून माफी शिक्साक्षेत्र वेकी पून प्रतिपूर्ती स्वच्छता पर वय के लिए वित पोसंट जो दादा के रहेते सिवरेज का बकाय रूनों पर व्याद दर को दिल्ली सरकार कम करे एक भी सिफारीस नहीं बाने एक पैसा ज्यादा नहीं दिया धन की कमी सी वज़ा से निगमों ने अपने राजस्व को ठीक करने के लिए कई दर्खास्ते बेजी दिली सरकार को परन्तु इसको या तो अस्विकार कर दिये गया या तो लंबित कर दिया गया आज तक एक का भी जवाब नहीं दिया है उसमें से कुछ मैं कहना चाहता हू मार्च 2020 में एक दर्खास्त बेजी आज हम मार्च 2022 में मालूम ने कहा है पंजाब से साइद आ गये है अब करे तो करे इस प्रकार से एक बार की पार्किंग प्रभारों को बढ़ाने के लिए हमने दर्खास बेजी कोई जवाब नहीं रिजेक कर दिया स्थान अंतर सुल के संसोधन के लिए भी प्रस्ताव वेजा आज तक लंबी थै विभिन परियोधनाओं के कार्यावर्यन के लिए बॉंड लेने के लिए जिसकी RBI की पर्मिशन थी है वितिय समावेशन के हिसाब से पर्मिटेड मात्या में रून करने की पर्मिशन थी बॉंड लेने के लिए हमने दिली सरकार का पर्मिशन मागा बॉंड लेने के लिए पर्मिशन हमारा नगर निगमों का रिजेक कर दिय जा गया है और अनुमोदित बजेट जो होता है राज्य सरकार का उसमें भी कटोती कर दी अब मैं एक कहना चाहता हूं कि नगर настолько कैसे चलेंगे किस प्रकार से चलेंगे क्या चाहते हैं कि दिल्ली की जंतातर ही माम हो जाए और भारतिय जंता पार्टि के खिलाप हो जाए जो ऐसा सोते उनको मैं कहना चाता हूँ सत्य को कभी कोई धक नहीं रख सकता हजारों सुरिय की तरफ देदी प्यान मान होकर भारा जूट लंबा नहीं चलता, जूट के पैर नहीं होते टिक नहीं पाएगा जूट हमारी याद चर्चा हुई हमारे संसदो नजय कहा है जो मैं कह रहा हूँ क्या दिल्ली के वासी नहीं सुनते होंगे हिसाब नहीं मांगेंगे और मैं समझ सकता हूँ कि दिल्ली सरकार के पास कमी हो सकती है ति 30,000 करोड की कमी तो फिर एडवर्टाइस के पैसे कहां से आते हैं इतनी सारी नियुकता अपने कारे करताओ की और समझ धानिक तरीके से कहां से होती अगर राद्दिती ही करनी है तो डेश के फेडरल स्ट्रक्चर को हम नहीं तोड रहे हैं जो तोड रहे हैं वो आपके साथ बठे हैं हम नहीं तोड रहे हैं क्या किस फेडरल स्ट्रक्चर की डेफिनेशन इसको जस्टिफाइड करेगी क्या आप नगर निगम का आर्थिक रूप से गला ही घौन्ट दोगे इस तरह से कोई सहन नहीं कर सकता मैं इतना ही कहना चाहता हूँ डेफिसेट इसलिए है कि हमें संसादन बढ़ाने से भी रोका गया हमारे अधिकार के संसादन दिये भी नहीं और मानेवर दादा ने कहा कि सब अच्छा चल रहा है तो फिर क्यों इखटा करे हो दादा और अच्छा करने के लिए कर रहे है अच्छा करने का संतोस नहीं होना चाहिए अच्छा ही चल रहा है हमारे संसोदों ने जो कहा है एक-एक चीज रेकोर्ड पर है परन्तु इससे भी अच्छा हो सकता है इसलिए हम करना चाहते हैं मान्य अध्यक्जी एकी कुरूत नगर निगम करने से तीन मेरों की जगए एक मेर होगा, 75 समीटियों की जगए 25 समीटिया होगी, तीन मिन्सिपल कमीशनर की जगए एक मिन्सिपल कमीशनर होगा, तीन मुख्यालय की जगए एक मुख्यालय होगा, नीनयों में समानता रहेगी, एक रूपता रही, एक ही सहर में दो प्रकार के करके स्ट्रक्चर नहीं रहेंगे, विष्टियस थीटी भी अच्छी रहेगी और लगबग देड़ सो करोड का खर्च साला ना इससे कम होगा मान्य अध्यक्जी मैं आज इतना ही कहना चाहता हूँ कि भारत सरकार मुख प्रिक्सक बनकर नहीं रहेज़े दिल्ली देश की राजदानी है देश की राजदानी की नगर निगम से यहां की सिविक सिवाव के कारण पूरी विश्व भर में देश की छबी बनकी है अगर इतनी ओची राधनिती दिल्ली राधनानी क्षेत्र के अंदर हो रही है तो हमें इंटर्विन करना ही चाहिए, न करते तो गलत था, इसलिए कि और उचीत समय पर किया, क्योंकि पांच साल निगम के थे, समाप्त होगा तब तो एक ही करन करंगे, चुने हुए प्रतीनितों का अधिकार कैसे ले लेंगे, नहीं ले सकते, और सवाल उठाया जा रहा ह परिणामों के बाद पहले इसलिए नहीं किया था, वही तीन महिना पहले के कहते के चुनाओ को प्रभावित करने के लिए किया, आप पार्टी को दबाने के लिए किया, हमने चुनाओ की राह देखी, अब इसमें भी आपको अच्छा नहीं लगा, हम क्या कर सकते हैं, और म मैं अभी भी कहना चाहता हूं, सारे संसाधं सब्हों को कहना चाहता हूं, कि जब भी बील पर कोई आपके मन में अधिरण जन जी ने का हमें संकार है, एक फ़ोण उठा कर अधिर भात कर जेते, मैं तो नीरसं कर देता संकार हूं, इतने बड़े फ्लोर में, आप इसा भई मैंने टाइम का ही जस्टिफिक्शन दिया अरे भई ये वो प्रेस कॉनफरेंसी ये गोशना करने की थे आप उसको चुनाओ की समझ बैठे ये वो प्रेस कॉनफरेंसी ये गोशना करने की क्यों आप उपर में बोलके क्यों रिकोर्ड में लाते हैं कि रिकोर्ड में नी जाना मानिये सदश्यगन जो ये बोलते हैं न ने तो रिकोर्ड में जाता न टीवी में जाता है इसलिए अंट में मैं बताना चाहता हूं कि बिलको हम दिल्ली नगर निगम की सेवाव को चूस्त जुरूस्त करने के एक मात्रव देश से लाए हैं धाचागत सुविधाओं को और मजबूत करने के लिए लाए हैं नगर निगमो को आत्म निर्भर बनाने के लिए लाए हैं नगर निगमों को स्वावलंबी बनाने के लिए लाए हैं और जब चुनाव समाप्त हो जाए जो भी पार्टी जीत कराए आत्म सन्मान के साथ दिल्ली जनों की सेवा कर ले इसलिए आए हैं अता मैं सभी लोगों को बिवेदन क करूँगा कि पक्सा पक्सी से उपर उठकर इस बिलको सरवानुमत से आप लोग सहयोग दीजे एसा मेरा आप सभी से लिए प्रश्ण एकी विदेग पर विचार किया जाए जो सदस इसके पक्ष में हां के हैं जो सदस विरोध में ना के हैं मेरे विचार में निंडे हां वालों के पक्षवां हां वालों के पक्षवां विदेग पर विचार करने तू प्रस्ताओं को स्विकत क्या गया अब सभा प्रेओ प्रच्राशेने कर्ई एफ प्रच्राशीम चंतन दी संच्ट होपोइं। in Re tyre एबस्का बूटम्न सक्रभी था तर इस मेऩ पिल्म प्रच भूब्र्ज निऊन aur न कर दादिता यू इसलिटे धर मुर्ण इसे मेंपीडलाख प्रिटाप्रज टीम मान कर नूचIP I would like to draw your attention to Article 243-ZB. After Part 9-A of the Constitution, there is a clear provision by which, in which also the Government of India or the Parliament is having the legislative authority to legislate on the issues of the Union Territory. But there is a proviso, there is a proviso that the President, His Excellency, the President has to give the exemptions or the modifications of this Part 9-A. I would like to know from the Honourable Minister whether the President has given any exemption or modification of Part 9-A of the Constitution which is applicable to the Delhi Union Territory. That has not been explained in your reply. So this is a constitutional competence so that this can be legislated by the Parliament. I am seeking the clarification. Sir, the Honourable Minister is ready to respond. Sir, please, this is an academic question. Sir. प्रश्ट ये कि एनके प्रेमच्दर्दारा प्रस्तूस संच्वेशन्दान के नाइन को स्विकत क्या जाए? जो सदस्विरोद में नाख है? जो सदस्विरोद में नाख है? जो सदस्विरोद में नाख है? मेरे विचार में ने हावालो के पक्ष्मवार हावालो के पक्ष्मवार खंट तू से पोर विधे कांग मना. सोगत राइजी, संच्वर संक्या 1, 3, 6. Sir, I beg to move that in page 2 omit lines 31 and 32. जहां पर बोला कि for the world government, central government shall be substituted. मैं चाहता हूं कि ये निलम भी कर दिया जा, बाहर कर दिया. जो सदस इसके पक्ष्म में हाँ कहें, जो सदस विरोध में ना कहें, मेरे विचार में निर्ने नावालो के पक्ष्मार नावालो के पक्ष्मार संच्वार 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 संच प्रस्तूत संचोर संक्या फोर को स्विक्रत क्या जाए जो सदश इस प्रक्षमें हां कें जो सदश विरोद में नां कें मेरे विचार में नावालों के प folks आणवालों के प्रस्ट्षमें केट संचोरर अस् sutis कदा एन के ने परिम चंदर जी संचो दो का 10 से 15 प्रश्टनिंहे कि एन के प्रेम अधार प्रस्टू शसने क्या ह् टे सिंसे फिल्टर क्या गिए जाए जो सथे प्रक्ष महात में डあの्य को प्रश्च नहीं कि खंधाइप और शिOf अग्म आरा के gummy in the हॉआ धर डिराफ आ लोक प्रक्षम हा ओलोकर्ट थे खंधाइप प्र्यों त्परर हिख वन भ॥もう sir this is regarding the employees issue because when the consolidation of all trifurcation becomes unification the proviso is to be added that the tenor remuneration and terms and conditions and service of officers and employees shall not be altered to his disadvantage because employees interests have to be protected this is a proviso to be added that is the amendment which i am proposing i'm moving sir is सेवन सेट पेज फोर लाइन थ्री प्रश्ट अप्ट अप्टर सेंटर गवर्वेंट आ उड़ लाइक टी इन इन प्रश्ट अश्ट अब्धूल खलिक जी संशों सिंख्या एट सिर्यए नके प्रें चंदरण जी सेवन टीं से हिन्टीं से नैनिटिन संख्याह एगश्ट्याइख मोविण समय है क्या मेरे विचायत कि ते न वह लोग किे परक्ष्मा ना वाल कि हम शॉघ कट था प्रश्णे रंड जाव संठ गहर भार कि सब्सक्राइब नार्ट को कट तो स्थी टैव ना तरी करहत के बता है प्रश्टिए की खंड 14 विधे कांग बने जो सदेश के प्रख्षम हों yüzden जो सद द्राशीर रोज में न कहें मेरे विचार में निद references हां वालों के प्रख्षम हां वालों के प्रख्षम हों हों प्रख्षम होंㄘ को थृद्धर का उकृट्रे पूरा नाम विदेग का अंग बने मंतरी या प्रस्ताओ करें कि विदेग को पारित किया जाए ढ़樹 मैं प्रस्ताओ करता हूं कि विदेग परउत किया जाए जो सदर शिरक्षर की परुण म झीरोध मेंनना कें मेरे विचार में निन्नेढे सेफ Chumaj हालों के पच्छनल प्रस्ताव सीकर्ट वा विदेख पारित वा सबाइक